So today in this video we are going to study about reaction of group 1A elements with oxygen. ठीक है, इस वीडियो में जो है हम रिएक्शन करवाएंगे Group 1A Elements का ऑक्सीजन के साथ और हम देखेंगे कि प्रोडक्ट्स में क्या बनेगा। लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले मैं जो है आप लोगों को hard soft acid base concept समझाऊंगा। ये मैं आप लोगों को इसलिए समझाऊंगा, इसको पढ़ाने का मकसद ये है क्योंकि नॉर्मल ऑक्साइड्स, परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स की फॉर्मेशन में ये काफ़ी मदद देता है। ठीक है, तो hard soft acid base concept को हम किस तरह डिफाइन कर सकते हैं, इसको हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं कि hard acid will prefer to combine with hard base and vice versa. इसका मतलब यह है कि जब भी हम हार्ड एसिड को कंबाइन करते हैं हार्ड बेस के साथ तो ये स्टेबल कंपाउंड बनेगा, या जब हम सॉफ्ट एसिड को सॉफ्ट बेस के साथ कंबाइन करेंगे तो स्टेबल कंपाउंड बनेगा। अगर आप लोग एक हार्ड ले ले और एक सॉफ्ट ले ले और उनको कंबाइन कर ले तो इस केस में स्टेबल कंपाउंड नहीं बनेगा। ठीक है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस डायग्राम में कि हार्ड एसिड प्रेफर करता है कि कंबाइन हो जाए हार्ड बेस के साथ और सॉफ्ट एसिड प्रेफर करता है कि कंबाइन हो जाए सॉफ्ट बेस के साथ, तो इसमें इस केस में स्टेबल कंपाउंड बनेगा। अब जो है यहाँ पर एसिड से क्या मुराद है, बेस से क्या मुराद है। एसिड से मुराद केटाइन है और बेस से मुराद एनाइन है। ठीक है, हार्ड एसिड का मतलब है कि हार्ड केटाइन, यानी वो केटाइन जिसका साइज छोटा हो, हाई चार्ज हो, यानी हाई चार्ज डेंसिटी हो और हाई पोलराइजिंग पावर हो। अब जो है ये पोलराइजिंग पावर से क्या मुराद है, इसको आप लोग एक लम्हे के लिए भूल जाए, मैं आप लोगों को थोड़ी देर बाद पोलराइजिंग पावर समझा दूंगा। सॉफ्ट एसिड से क्या मुराद है, यानी सॉफ्ट केटाइन, वो केटाइन जिसका साइज बड़ा हो, लो चार्ज डेंसिटी हो और लो पोलराइजिंग पावर हो। अब जो है हमारे साथ हार्ड बेस किसे कहते हैं, यानी हार्ड एनाइन, वो एनाइन जिसका साइज छोटा हो और लो पोलराइजेबिलिटी हो। पोलराइजेबिलिटी से क्या मुराद है, ये भी एक लम्हे के लिए भूल जाए। इस स्लाइड के बाद मैं आप लोगों को पोलराइजिंग पावर और पोलराइजेबिलिटी दोनों समझा दूंगा। सॉफ्ट बेस क्या है, यानी वो एनाइन जिसका साइज बड़ा हो और हाई पोलराइजेबिलिटी हो। तो इन शॉर्ट अगर आप लोगों को मैं खुलासा समझा दूँ तो छोटा केटाइन छोटे एनाइन के साथ जो कंपाउंड बनाएगा वो स्टेबल होगा और बड़ा केटाइन जब बड़े एनाइन के साथ जो कंपाउंड बनाएगा वो स्टेबल होगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं पोलराइजिंग पावर एंड पोलराइजेबिलिटी के पोलराइजिंग पावर क्या है और पोलराइजेबिलिटी क्या है। तो यहाँ पर आप लोग इस डायग्राम में देख सकते हैं कि हमारे साथ एक केटाइन है और एक एनाइन है। ठीक है, एनाइन एक बड़े साइज़ का है और एक छोटे साइज़ का है। तो इसमें केटाइन जो है ये इलेक्ट्रॉन डिफिशिएंट है और एनाइन इलेक्ट्रॉन एफिशिएंट है। ठीक है, एनाइन के पास इलेक्ट्रॉन क्लाउड्स है। तो केटाइन क्या करते हैं, जब हम इन दोनों को करीब ले आते हैं तो इलेक्ट्रॉन ये केटाइन जो है इन इलेक्ट्रॉन क्लाउड को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और एनायन में जो पॉजिटिव चार्ज होते हैं उनको रिपेल करता है। तो केटायन ने इस एनायन को क्या किया, पोलराइज कर दिया, ठीक है। तो केटायन के इस एबिलिटी को क्या कहा जाता है, पोलराइजिंग पावर कहा जाता है। और एनायन के इस एबिलिटी के, के ये पोलराइज हो गया, इस एबिलिटी को क्या कहा जाता है, एनायन का पोलराइजेबिलिटी कहा जाता है। तो मेरा उम्मीद है कि आप लोग पोलराइजिंग पावर और पोलराइजेबिलिटी समझ चुके होंगे। अब जो है हम नॉर्मल ऑक्साइड पढ़ेंगे, परऑक्साइड पढ़ेंगे और सुपर ऑक्साइड पढ़ेंगे कि ये क्या चीज़ होते हैं। ये मैं आप लोगों को एडवांस में इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि जब हम अल्कली मेटल्स का रिएक्शन करवाएंगे ऑक्सीजन के साथ तो उस केस में हमारे साथ नॉर्मल ऑक्साइड भी बनेगा, परऑक्साइड भी बनेगा और सुपर ऑक्साइड भी बनेगा। तो आप लोग ये जान लें कि ये क्या होते हैं। नॉर्मल ऑक्साइड क्या होते हैं। नॉर्मल ऑक्साइड का मतलब है ओ माइनस टू, यानी ऐसा ऑक्सीजन यानी ऐसा ऑक्साइड जिसमें ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या हो, माइनस टू हो। परऑक्साइड क्या होता है, peroxide basically O two minus two ion को कहते हैं जिसमें ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होता है, माइनस टू। अगर दो पे माइनस टू है तो एक पे क्या होगा, माइनस वन होगा, ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस वन यहाँ पर आप लोग ये देख सकते हैं। सुपर ऑक्साइड का क्या मतलब है, सुपर ऑक्साइड जो है ओ टू माइनस वन आयन को कहते हैं। अगर दो ऑक्सीजन पर माइनस वन चार्ज है तो एक ऑक्सीजन पर क्या होगा, minus one over two charge होगा, ठीक है। तो मेरा उम्मीद है कि आप लोग नॉर्मल ऑक्साइड, परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड भी समझ चुके होंगे। अब हम जो है इस काबिल हो चुके हैं कि हम अल्कली मेटल्स का रिएक्शन करवाए ऑक्सीजन के साथ। तो जब भी लिथियम जो है हम रिएक्ट करवाते हैं ऑक्सीजन के साथ, यानी जब भी हम लिथियम को बर्न करते हैं ऑक्सीजन में तो लिथियम क्या प्रोड्यूस करता है, लिथियम ऑक्साइड प्रोड्यूस करता है। जब हम सोडियम को ऑक्सीजन में बर्न करते हैं तो सोडियम ऑक्साइड भी प्रोड्यूस करते हैं और सोडियम ऑक्साइड के साथ साथ सोडियम परऑक्साइड भी प्रोड्यूस करते हैं। अब जो है सोडियम ऑक्साइड और सोडियम परऑक्साइड क्यों प्रोड्यूस करते हैं, ये सोडियम परऑक्साइड क्यों प्रोड्यूस करते हैं, यहाँ पर ये क्वेश्चन अराइज होता है। लेकिन ये मैं आप लोगों को थोड़ी देर बाद समझा दूंगा कि क्यों, ठीक है। अब पोटेशियम जो है जब हम इसको बर्न करते हैं ऑक्सीजन में, ठीक है, तो ये पोटेशियम परऑक्साइड्स बनाते हैं और इसी के साथ साथ पोटेशियम सुपर ऑक्साइड्स भी बनाते हैं। यहाँ पर आप लोग इस दूसरे स्लाइड में देख सकते हैं कि other alkali metals form only super oxides, ठीक है। इस पोटेशियम के नीचे फिर सीजियम है और रुबिडियम है। सीजियम जो है जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो ये सिर्फ और सिर्फ सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं, नॉर्मल ऑक्साइड्स और पर ऑक्साइड्स नहीं बनाते। इसी तरह रुबिडियम भी जो है ये सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं, रुबिडियम सुपर ऑक्साइड बनाते हैं, नॉर्मल ऑक्साइड्स और पर ऑक्साइड्स नहीं बनाते। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन डायरेक्टली हमारे माइंड्स में आते हैं कि एक ही एटम जो है नॉर्मल ऑक्साइड भी बनाते हैं, परऑक्साइड्स भी बनाते हैं, इसी तरह सुपर ऑक्साइड्स भी बनाते हैं, ये क्यों? ये इसलिए कि मैंने आप लोगों को hard soft acid base concept भी इसलिए समझाया कि मैं आप लोगों को इनमें फ़र्क समझा सकूँ, ठीक है। तो लिथियम जो है ये सिर्फ नॉर्मल ऑक्साइड बनाते हैं। क्यों नॉर्मल ऑक्साइड बनाते हैं? क्योंकि लिथियम जो है ये हार्ड एसिड है और हार्ड एसिड आप लोग ये जानते हैं कि हार्ड एसिड जो है हार्ड बेस के साथ कंबाइन होना प्रेफर करेगा। तो लिथियम जो है ये छोटा केटाइन है और नॉर्मल ऑक्साइड जो है ये छोटा एनाइन होते हैं, तो इस वजह से लिथियम ऑक्साइड्स बनते हैं, ठीक है। अब जो है अगर हम सोडियम को देखें तो सोडियम जो है ऑक्साइड्स भी बनाते हैं और सोडियम परऑक्साइड्स भी बनाते हैं। लिथियम जो है परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड नहीं बनाता। क्यों परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड नहीं बनाता? क्योंकि लिथियम का जो है वो स्टेबल्स नहीं होते, परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स स्टेबल्स नहीं होते। क्यों स्टेबल्स नहीं होते? क्योंकि लिथियम जो है छोटा केटाइन है और परऑक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड जो है वो बड़े बड़े एनाइंस होते हैं, तो छोटा केटाइन छोटा केटाइन बड़े एनाइन के साथ कंबाइन नहीं होते। इस वजह से लिथियम जो है छोटा केटाइन छोटे एनाइन के साथ यानी नॉर्मल ऑक्साइड के साथ सेटिस्फाई होता है, स्टेबल होता है। इस वजह से लिथियम सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल ऑक्साइड बनाएगा। अब सोडियम के केस में अगर आप लोग देखें तो ये नॉर्मल ऑक्साइड भी बनाते हैं, परऑक्साइड्स भी बनाते हैं। इसके नॉर्मल ऑक्साइड जो है ये लेस स्टेबल होते हैं और परऑक्साइड्स ज़्यादा स्टेबल होते हैं। अब जो है ये सोडियम जो है परऑक्साइड क्यों बनाते हैं? क्योंकि आप लोग ये जानते हैं कि जब हम डाउन the group आते हैं तो केटाइन का साइज़ क्या होता है, इंक्रीज होता है, यानी हार्ड एसिड से वीक सॉफ्ट एसिड की तरफ जो है ट्रेंड आता है। तो सोडियम का साइज़ बड़ा हो चुका है, ठीक है, ये केटाइन का साइज़ बड़ा हो चुका है, जिसकी वजह से इसके लिए बड़े केटाइन के लिए बड़ा एनाइन भी ज़रूरी है। तो नॉर्मल से जो बड़ा होता है, नॉर्मल ऑक्साइड से जो बड़े हो एनाइन होते हैं वो परऑक्साइड्स होते हैं। इस वजह से सोडियम जो है बड़ा केटाइन है तो ये बड़े एनाइन के साथ यानी परऑक्साइड के साथ कंबाइन होना प्रेफर करेगा और एक स्टेबल कंपाउंड बनाएगा। तो इस वजह से सोडियम जो है परऑक्साइड भी बनाते हैं और नॉर्मल ऑक्साइड भी बनाता है, लेकिन ये सुपर ऑक्साइड नहीं बनाता। क्यों? क्योंकि सुपर ऑक्साइड का जो एनाइन होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, तो फिर जो है सोडियम केटाइन छोटा होता है और सुपर ऑक्साइड का जो एनाइन होता है वो बड़ा होता है। तो इस वजह से सोडियम सुपर ऑक्साइड जो है वो स्टेबल नहीं होते, इस वजह से वो नहीं बनते। अब अगर आप पोटेशियम को देखें तो पोटेशियम परऑक्साइड्स बनाते हैं और सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं, ठीक है। तो पोटेशियम का परऑक्साइड लेस स्टेबल होता है, सुपर ऑक्साइड ज़्यादा स्टेबल होता है। अब सुपर ऑक्साइड क्यों बनाते हैं? क्योंकि पोटेशियम का केटाइन का जो साइज़ होता है वो और भी बड़ा हो जाता है। अब बड़े केटाइन के लिए बड़ा एनाइन भी चाहिए, तो बड़ा एनाइन नॉर्मल ऑक्साइड में, परऑक्साइड में और सुपर ऑक्साइड में बड़ा एनाइन जो है वो सुपर ऑक्साइड है। तो इस वजह से ये सुपर ऑक्साइड के साथ कंबाइन होना प्रेफर करेगा और उसके साथ कंबाइन हो जाएगा और सेटिस्फाई हो जाएगा और स्टेबल कंपाउंड यानी पोटेशियम सुपर ऑक्साइड भी बना देगा। अब जो नीचे अल्कली मेटल्स है यानी सीजियम है, रूबिडियम है, पोटेशियम से नीचे जो है ये क्या करता है, ये सिर्फ और सुपर सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं। सुपर ऑक्साइड्स इसलिए बनाते हैं क्योंकि सीजियम और रूबिडियम का जो केटाइन होते हैं ये काफ़ी बड़े बड़े होते हैं और बड़ा केटाइन बड़ा एनाइन के साथ कंबाइन होना प्रेफर करेगा, ठीक है। तो इस वजह से ये सुपर ऑक्साइड सुपर ऑक्साइड आप लोग ऑलरेडी जानते हैं कि ये एक बड़ा एनाइन होता है, तो ये बड़ा केटाइन बड़ा एनाइन के साथ कंबाइन हो जाता है और क्या बना देता है, एक स्टेबल कंपाउंड बना देता है, यानी सीजियम सुपर ऑक्साइड बनाते हैं और रूबिडियम सुपर ऑक्साइड बनाते हैं। तो मेरा उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर कंक्लूजन में आप लोग देख सकते हैं कि लिथियम सिर्फ नॉर्मल ऑक्साइड्स बनाते हैं, सोडियम जो है नॉर्मल ऑक्साइड्स भी बनाते हैं, पेरोक्साइड्स भी बनाते हैं, पोटेशियम जो है पेरोक्साइड्स भी बनाते हैं, सुपर ऑक्साइड्स भी बनाते हैं, लेकिन अदर अल्कली मेटल्स यानी रुबिडियम हो गया एंड सीजियम हो गया, ये दोनों जो है ये क्या करते हैं, ये सिर्फ और सिर्फ सुपर ऑक्साइड्स बनाते हैं। यानी सोडियम जो है नॉर्मल ऑक्साइड और पेरोक्साइड का मिक्सचर बनाते हैं और पोटेशियम भी पेरोक्साइड्स और सुपर ऑक्साइड्स का मिक्सचर बनाते हैं। तो मेरा उम्मीद है कि आप लोग समझ चुके होंगे। Wish you best of luck, see you in the next video, good bye.